हेलो दोस्तों, मेरा नाम है विकास और आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने एंड्रॉयड टीवी या स्मार्ट टीवी या किसी भी टीवी में अपना माउस कैसे कनेक्ट कर सकते हो, वायरलेस माउस कैसे चला सकते हो। हमारे पास एक वायरलेस माउस है, आप देख सकते हैं इसमें कोई तार नहीं लगा हुआ है। इस माउस को आप अपने टीवी से कनेक्ट कैसे कर सकते हो, आइए जानते हैं। देखिए, हर माउस के साथ यानी हर वायरलेस माउस के साथ एक छोटा सा यूएसबी ऑप्शन आता है, यानी कि यूएसबी अडेप्टर कहते हैं इसको। ये मेरा है डेल कंपनी का, आपका कोई सी भी कंपनी का हो सकता है। यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको बता दूँ, अगर आपके पास पहले से ही वायरलेस माउस है तो कोई बात नहीं, पर अगर आप नया मंगा रहे हो तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, जो वायरलेस माउस आप मंगाना चाहते हो या मंगाने वाले हो वो प्लग एंड प्ले वाला होना चाहिए, यानी कि उस माउस को यूज़ करने के लिए हमको अलग से कोई सॉफ्टवेयर डाउनलोड ना करना पड़े। आप ऐसा माउस मंगाइएगा। अगर आपके पास है पहले से ही तो आपको पता होगा कि वो कौन सा है। अगर आप नया मंगा रहे हो तो प्लग एंड प्ले देखिएगा, डायरेक्ट वो चल जाए, यानी कि वायरलेस माउस को डायरेक्ट कनेक्ट कर दिया जाए। कई माउस को कनेक्ट करने से पहले हमको एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना पड़ता है, वो ना करना पड़े। आप इसके लिए यूट्यूब पे वीडियो देख सकते हैं ऐसा कौन सा माउस है। तो जो ये यूएसबी अडेप्टर है इसे देखिए ध्यान से, ये आपको लगाना है अपने टीवी के यूएसबी पोर्ट में। तो हम दिखाते हैं आपको, हम कैमरे को उठाते हैं और कैमरे को ले आते हैं हम टीवी के पास, यानी कि टीवी के पीछे वाले हिस्से में जहाँ पे ये लगेगा। तो हम पीछे की तरफ जाते हैं तो आप देख सकते हैं पीछे की तरफ यहाँ पे कुछ ऑप्शन दिए हुए हैं। हमने यहाँ पे अपना पेन ड्राइव कनेक्ट कर रखा है, तो हम इसे निकालते हैं फ़िलहाल। तो हम निकालते हैं और इसको हम लगा देते हैं। तो सिंपल है, आसान है लगाना। यूएसबी पोर्ट में इसको लगा दीजिए। लगा दिया है हमने। लगाने के बाद थोड़ा सा वेट करिए। तो यहाँ पे हमने वीडियो को थोड़ा सा बीच में रोका है क्योंकि हमारा जो टीवी है वो बंद हो गया था, तो हमने उसको दोबारा चालू करा है और जो हमने दिखाया था आपको छोटा सा यूएसबी अडेप्टर वो हमने लगा दिया है। फिर आपको लेना है अपना माउस, इसे चालू करना है। चालू कर देते हैं हम इसको। चालू कर दिया है हमने। चालू करने के बाद यहाँ पे माउस का आइकन आ चुका है। अब मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे मेरे पास एक गत्ता है जिस पर रख के हम चलाएंगे, तो आप देख पा रहे होंगे चल रहा है ये। तो हम इसे चला रहे हैं और ये कनेक्ट हो चुका है। बस ये आसानी से कनेक्ट हो जाता है, कुछ करना नहीं पड़ता है हमको। बस एक बात का ध्यान रखना है, आप जो यूएसबी माउस यूज़ कर रहे हो वो प्लग एंड प्ले वाला होना चाहिए कि डायरेक्ट उसको इस्तेमाल कर लिया जाए, उसके लिए कोई एप्लीकेशन डाउनलोड ना करना पड़े।